जय हिंद दोस्तों, बहुत दिनों के बाद जो है मैं आप लोगों के सामने आ पाया हूँ। चूँकि मेरी ट्रेनिंग चल रही है डिप्टी एसपी की, तो काफ़ी व्यस्तता बढ़ गई है। सुबह से लेकर शाम तक जो है ट्रेनिंग होती है, जिसमें परेड होते हैं, ड्रिल होती है, क्लासेस चलती हैं, सीआरपीसी, आईपीसी, ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो क्या है कि टाइम नहीं मिल पा रहा मिल पा रहा था। आज जो है संडे है, तो आज जो है टाइम मिला, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज आप लोगों के सामने जो है मुखातिब हुआ जाए। आज मैं कुछ ज़्यादा पढ़ाई लिखाई की बातें नहीं करूँगा, मैं बाकी आज ये समझिए कि कुछ मोटिवेशनल जैसी बातें होंगी। मैं ये आया हूँ कि कहने आया हूँ, आज जो वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि हम कैसे अपने आप को जो है कैसे इम्प्रूव करें, अपने आप को अंदर से इतना स्ट्रांग कैसे कर लें कि हम जीवन की हर परिस्थिति को झेल सकें, सुख हो दुख हो, सही हो गलत हो, कैसे कैसे जो है हम अपने आप को इतना अंदर से स्ट्रांग रखें कि सामने वाले के कमेंट से, सामने वाले की आलोचना से खुद को रोक लें। कैसे हम जो है दूसरों के द्वारा प्रभावित हुए बिना खुद अपने सफलता के मार्ग पे, अपने लक्ष्य की तरफ लगातार बढ़ते रहें। तो मैं आज जो है आप लोगों को चार बातें बताऊंगा, अगर आप उसे अपने जीवन का हिस्सा बना लेते हैं तो निश्चित रूप से उसे आपको जो है आने वाले समय में काफ़ी फ़ायदा होगा। पहली बात जो है, जो हमें अपने जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए, अपने एटीट्यूड का हिस्सा बनाना चाहिए, अपनी आदत का हिस्सा बनाना चाहिए, वो ये है कि हमें खुद को प्रूव करना छोड़ देना है। क्या करना छोड़ देना है? हमें खुद को सिद्ध करना है, किसी दूसरे के सामने खुद को प्रूव करना छोड़ना है। असल में ये होता है कि हम जो है दूसरों को दिखाने के चक्कर में कि यार हम ये सही कर रहे हैं, हमारा डिसीजन सही है, हम जो पढ़ रहे हैं वो सही है, हमारे कार्य सही हैं, ये करना छोड़ दो यार। क्यों किसी के सामने प्रूव करना है? प्रूव करना ही नहीं है। प्रूव तो तब होगा जब आप सफलता पाओगे। आप इलाहाबाद या दिल्ली में यूपीएससी या यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हो, अगर आप कहते रहोगे कि यार मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ रहा हूँ, लेकिन कोई नहीं सुनेगा आप पढ़ रहे हो जब तक कि आप रिजल्ट नहीं दोगे। जब आपका परिणाम आएगा, आप सफलता की लिस्ट में होंगे, तो खुद का खुद चीज़ें अपने आप प्रूव हो जाएंगी। लेकिन उससे पहले अगर आप प्रूव करोगे कि आप पढ़ रहे हो, घूम नहीं रहे हो, तो कोई नहीं सुनेगा। तो फालतू में अपना टाइम वेस्ट करना छोड़ के हमें अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ना चाहिए। हमें किसी के सामने प्रूव नहीं करना चाहिए कि हम सही हैं, क्योंकि सामने वाला जैसा हमें देखना चाहता है वो वैसे ही हमें देखता है। अगर सामने वाला हमें सही मानता है तो हमें हज़ारों कमियां हों, हमारे अंदर जितनी भी बुराइयां हों, वो उस चीज़ को दरकिनार करते हुए हमें अच्छा मानता है। हम कुछ भी करें वो हमारे साथ होता है। वो कहता है कि भाई कोई बात नहीं, तू सही कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं तेरे साथ हूँ। लेकिन अगर कोई और पर्सन है जो आपको बुरा मानता है, आपको गलत मानता है, तो आप कितना भी कोशिश कर लो, आप कितना भी प्रूव करने की कोशिश कर लो कि आप सही हो, वो कभी भी आप पे विश्वास नहीं करेगा। तो इस चीज़ से आप दूर रहो, आप खुद को प्रूव करना छोड़ दो। दूसरी जो बात है वो है मूव ऑन करना। मतलब यह है कि आपको कभी भी एक जगह पे रुकना नहीं है।
क्या होता है कि जीवन में बहुत सारी ऐसी परिस्थितियाँ आती हैं कि हम जीवन में बढ़ते जाते हैं, फेल हो जाते हैं, दुख की घड़ी आती है, ब्रेकअप हो जाते हैं, या फिर हमें हमारे अपने हमें छोड़ के चले जाते हैं, तो हम उसी चीज़ में उलझ के रह जाते हैं। हम अपना ढेर सारा टाइम जो है उसी में वेस्ट कर देते हैं, अपनी गलतियों पर जो है खुद को कोसते रहते हैं, दूसरों की गलतियों पर उन्हें कोसते रहते हैं। हमें ये नहीं करना है, हमें क्या करना है, हमें आगे बढ़ते जाना है। थोड़े समय के लिए झंझावत जीवन में आते हैं, उतार चढ़ाव आते हैं, लेकिन अब उसी पे अपनी गाड़ी रोक देना ये तो फिर मूर्खता होगी। हमें रुकना नहीं है, हमें मुंह बान करना है, हमें आगे बढ़ते रहना है। हमसे अगर कोई गलती हो रही है तो हमें उनसे, उन गलतियों से खुद को सीखना चाहिए। अगर सामने वाले से कोई गलती हो रही है तो हमें उसे माफ़ कर देना चाहिए। यही तो बड़प्पन है, दूसरों को माफ़ कर दिया जाए और आगे बढ़ता जाए। अगर जीवन में सफलता चाहते हो, हर चीज़ चाहते हो जो चाहना चाहते हो, पैसा चाहते हो, नौकरी चाहते हो, जो भी चाहते हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आगे बढ़ते रहा जाए। जीवन में जो भी परिस्थिति आए, सुख हो दुख हो, विपरीत परिस्थिति हो, कोई बात नहीं है, हम सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। तो ये चीज़ है कि कभी भी रुकना नहीं है। तीसरी जो बात मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि कंपेयर करना छोड़ दो, खुद को दूसरों के साथ तुलना करना छोड़ दो। सबसे बड़ी संकट इस समय क्या है हम युवाओं की कि हम जो है खुद को दूसरों से तुलना करते हैं, कंपेयर करते हैं। और हकीकत ये है कि हमारा डीएनए इस संसार में, इस पूरे ब्रह्मांड में किसी से मैच नहीं होगा। कोई माई का लाल हमारे डीएनए को किसी और के साथ सौ परसेंट मैच करके नहीं दिखा सकता, क्योंकि हम यूनिक हैं, आप यूनिक हैं, आपके जैसा कोई नहीं है। आपका हम शकल हो सकता है लेकिन वो आप नहीं होंगे, क्योंकि आपका जो अंदर है, आपका जो एटीट्यूड है वो उसका एटीट्यूड नहीं है, वो अलग है। तो भाई क्यों तुलना कर रहे हो, है ना। और दूसरी जो चीज़ है, तुलना हम किससे करते हैं? अगर हम लाख रुपए वाले हैं तो हम सौ रुपये वाले से अपनी तुलना नहीं करते हैं, हम अरब रुपए वाले से तुलना करते हैं जिसके पास अरबों रुपए हैं। और फिर जो है हम अपने लाख रुपए को भी इंजॉय नहीं कर पाते हैं, और ये दुख में कि कहीं से उसका पैसा हमारा पैसा हो, यही हम सोचते रहते हैं। और अपना जो लाख रुपए अगर हम चाहें तो उस लाख रुपए से बहुत कुछ कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं, मज़ा कर सकते हैं। लेकिन क्या है कि हम इसी सोच में उलझे रहते हैं, इसी तनाव में पड़े रहते हैं, इसी स्ट्रेस में रहते हैं कि यार उसके पास बहुत पैसा, हमारे पास कुछ नहीं है। तो ये चीज़ करना छोड़ दो यार, जो हमारे अंदर है वो सामने वाले के पास नहीं है, जो सामने वाले के पास है वो निश्चित रूप से हमें ना तो उसके जैसा बनना है ना हम हैं। हम हम हैं, आप आप हो भाई, अपना देखो। तो ये चीज़ जो मैं कहना चाहता हूँ कि खुद की तुलना खुद से करो, आपकी तुलना अपने कल से करो। कल मैं कैसा था, आज कितना सुधार मेरे अंदर हुआ है, मेरी बॉडी लैंग्वेज में कितना परिवर्तन आया है, मेरी कम्युनिकेशन स्किल में कितना परिवर्तन आया है, ये चीज़ देखो। खुद को इम्प्रूव करते रहो, खुद को तुलना खुद से करो और आगे बढ़ो। जो जितना चीज़ मुझे कल आता था, क्या मैं उससे आगे बढ़ पाया? क्या मैं जीवन में एक ही जगह पे रुका पड़ा हूँ? क्या मैं सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ रहा हूँ लगातार?
ये चीज़ देखो, खुद की तुलना खुद से करो और आगे बढ़ो। कभी भी अपनी तुलना किसी दूसरे से करना छोड़ दो, कभी मत करना, क्योंकि अगर करना ये चीज़ शुरू कर दोगे तो हमेशा क्या होगा कि जीवन में हमेशा दुख ही दुख रहेगा। कभी भी आप उन चीज़ों का एंजॉय नहीं कर पाओगे जो चीज़ें आपके पास होंगी। आपके पास पैसा ढेर सारा होगा, लेकिन आप दूसरों के पैसे को देख के खुद की तुलना करते रहोगे और तनाव में जीवन जीते रहोगे। तो जो बात है, जो आपको अपने एटीट्यूड में बदलाव लाना है, वो ये है कि आपको अपनी तुलना किसी से नहीं करनी है। चौथी बात है कि दूसरों की सफलता में खुद को जो है शामिल करो। दूसरों की सफलता की जो पार्टी होती है उसे एंजॉय करो। अक्सर क्या सच्चाई ये है कि हम में से अधिकांश लोग जो होते हैं वो दूसरों की सफलता से जलते हैं। ठीक है, लगभग नब्बे परसेंट लोग जो है दूसरों की सफलता से जलते हैं। और ये जो जलने वाले लोग होते हैं ये जीवन में फिर कभी सफल नहीं होते हैं। सफल वही होते हैं जो दूसरों की सफलता को एंजॉय करते हैं। जिस दिन आप दूसरों की सफलता को एंजॉय करते हैं उस दिन आप सफल लोगों के साथ होते हैं। आपके चारों तरफ सफल लोग होते हैं और जब आपके साथ सफल और जिन्होंने जीवन में कुछ हासिल कर लिया है, जब आप उनके साथ होते हैं तो आप उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। कहते हैं ना कि संगति का बहुत असर होता है। जब आप ऐसे लोगों के साथ होते हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है और जब आप सफल लोगों के साथ सब घिरे होते हैं तो आपकी भी सफलता की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आपको ऐसे सजेशन, ऐसी चीज़ें मिलती हैं, ऐसी स्किल मिलते हैं, ऐसे एक्सपीरियंसेस मिलते हैं जो आप असफल लोगों के साथ रहकर, जो जीवन में कुछ नहीं कर पाए उनके साथ रहकर नहीं कर पाएंगे, नहीं सीख पाएंगे। असफल लोगों की समस्या क्या है कि वो तो खुद असफल होते ही हैं, दूसरों को भी सफल नहीं होने देते हैं। उनकी सलाह, उन, उनका जो ज्ञान होगा, उनकी जो बकैती होगी, वो कभी भी आपको आगे बढ़ने नहीं देगी। तो इसलिए कभी भी जो है असफल लोगों के साथ नहीं रहो, सफल लोगों के साथ जो है उनकी सक्सेस पार्टी को एंजॉय करो, उनके सफलता में उनकी एक्सपीरियंसेस को सीखो, उनसे सीखो, उनसे समझो। तो इस तरह अगर हम अपने एटीट्यूड में परिवर्तन लाते हैं तो ये सारी चीज़ें अपने जीवन का, अपने आदत का हिस्सा बनाते हैं, तो निश्चित रूप से हम आने वाले समय में अपने आ-, अपनी सफलता को सुनिश्चित करते हैं। हम वो चीज़ पाते हैं जो हम पाना चाहते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ सिर्फ यूपीएससी या यूपीपीसीएस की बात नहीं हो, जीवन की कोई भी फील्ड हो, कोई भी चीज़ हो जिसे आप पाना चाहते हैं, कोई भी चीज़ जो आप करना चाहते हैं, ये एटीट्यूड, ये जो PositiveAttitude है, जो चीज़ हमने आपको ये चार बातें बताई हैं, ये चीज़ अगर आप जीवन में अपनाते हैं तो निश्चित रूप से आप जीवन में आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो क्या चीज़ें याद रखनी है? पहली चीज़ है कि कभी भी खुद को जो है दूसरों के सामने प्रूव करना छोड़ दो। दूसरी बात है, दूसरी जो बात है वो ये है कि कभी भी एक जगह पे रुकना नहीं है। जीवन में सफलता हो असफलता हो, कुछ भी हो, हमें मूव ऑन करना है, हमें आगे बढ़ते जाना है। तीसरी बात है, कभी भी खुद की तुलना किसी और से नहीं करनी है। कुछ भी हो जाए अपनी तुलना किसी से नहीं करनी है, अपनी तुलना खुद से करूंगा, खुद को इम्प्रूव करूंगा, यही हमारे जीवन का ध्येय होना चाहिए। अगर इस दिन इस तरह का अगर हम डिसीजन या दृढ़ संकल्प लेते हैं, खुद को इम्प्रूव करते हैं लगातार, तो हमारी सफलता या हमारी चीज़ें जो होती हैं लगातार आगे बढ़ती जाती हैं। चौथी बात यह है कि हम कभी भी असफल लोगों के साथ नहीं रहेंगे, उनकी जैसा नहीं सोचेंगे, हम हमेशा सफल लोगों के साथ रहेंगे, उनकी सफलता का हिस्सा बनेंगे, उनकी पार्टी को एंजॉय करेंगे। तो इन्हीं चार बातों को जो चीज़ है इसे आप याद रखिए और इनको फॉलो करिए, निश्चित रूप से आपको इससे लाभ मिलेगा। जय हिंद।